Hello dear students, as usual I am Navanil Gaur from Tagore School Parbatsar and in this video we are studying our 8th class science book. इस वीडियो में हम लोग स्टडी कर रहे हैं हमारी 8th class की साइंस बुक को। Dear students, as you know, जैसा कि आप जानते हैं, we have completed our first lesson in our previous videos. हमारे पिछले वीडियोस में हम लोग इस लेस, इस बुक का फर्स्ट लेसन कंप्लीट कर चुके हैं and also completed the question answers of the first lesson और फर्स्ट लेसन से रिलेटेड सारे सभी प्रकार के क्वेश्चन आंसर्स भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। I hope you have completed these question answers in your notebooks. आप लोगों ने भी अपनी नोटबुक में ये सभी क्वेश्चन आंसर्स कर लिए होंगे, कंप्लीट कर लिए होंगे और अच्छे ढंग से in a good manner and अच्छी हैंडराइटिंग में किया होगा, ये मैं आशा करता हूं, और उनको लर्न भी किया होगा, याद भी किया होगा। Dear students, you have to give a class test on the next Saturday. जैसा कि आपको बता चुका हूं मैं, अगले आने वाले सैटरडे को आपको एक टेस्ट देना है and the syllabus of that test will be the written work which you have did in your notebooks. जो आपकी नोटबुक में आपने रिटन वर्क कर रखा है अभी तक और आने वाले फ्राइडे तक जितना भी रिटन वर्क आप कर चुके होंगे अपनी नोटबुक में, उतने सिलेबस में से आपको टेस्ट देना होगा, उसको आपको प्रिपेयर करना होगा। इसलिए जितना वर्क आप कर चुके हैं अपनी नोटबुक्स में, उसको आप लर्न भी करते जाएं, उसको याद भी करते जाएं। Today we have to start the second lesson. आज हमें स्टार्ट करना है अपना सेकंड लेसन विच इज जो है सूक्ष्म जीव, माइक्रोब्स, इंग्लिश में इनको माइक्रोब्स कहा जाता है। सूक्ष्म जीव, मित्र एवं शत्रु। हमारे मित्र भी हैं, हमारे शत्रु भी हैं सूक्ष्म जीव। आज जो कोरोना कहर मचा रहा है चारों ओर, जिसके कारण से आप लोग स्कूल नहीं आ पा रहे हैं, जिसके कारण से हम लोगों को ऑनलाइन स्टडी के थ्रू पढ़ना पड़ रहा है, वो कोरोना एक सूक्ष्म जीव है। सूक्ष्म जीव वो जीव होते हैं जो आंखों से दिखाई नहीं देते, इतने सूक्ष्म होते हैं कि वो हमें आंखों से नहीं दिखते हैं। उनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का यूज करना पड़ता है, सूक्ष्मदर्शी यंत्र का प्रयोग करना पड़ता है। लेकिन ये कोरोना जो है वो टोटली सूक्ष्म जीव में नहीं है, हालांकि ये सूक्ष्म तो है लेकिन कंप्लीटली ये जीव नहीं होता है, ये वायरस है। कोरोना जो है वो वायरस है। वायरस ऐसी चीज होती है जो सूक्ष्म तो है, आंखों से नहीं दिखाई देती, वो उसको भी माइक्रोस्कोप में ही देखना पड़ता है, लेकिन वो जीव टोटली जीव नहीं कहलाता। वो वो ऐसी चीज है, वायरस ऐसी चीज होती है जो बॉडी के बाहर होती है तो वो निर्जीव की तरह रहती है, और बॉडी के अंदर आ जाती है तो फिर वो सजीव की जैसे एक्ट करने लगती है, क्रिया करने लगती है, अपनी जैसी हजारों लाखों संतानें पैदा करने लग जाती है, अपनी डुप्लीकेट जो यूनिट्स है वो बना लेती है और जो सजीव जिस तरह से काम करता है वैसे काम करने लग जाती है और अपने बॉडी पर विपरीत प्रभाव डालना शुरू कर देती है। लेकिन ये सारे गुण वो बॉडी के अंदर आने के बाद दिखाती है। वायरस जो होते हैं वो बॉडी के अंदर आने के बाद वो दिखाते हैं ये सब चीजें। बाहर वो जब रहते हैं तो वो न तो जनन करते हैं, न श्वसन करते हैं, कुछ नहीं करते हैं और निर्जीव की तरह पड़े रहते हैं। तो ये वायरस जो है वो टोटली इनको जीव की श्रेणी में नहीं रखा गया है, इनको एक कड़ी माना गया है सजीव और निर्जीव के बीच की। ये भी हम लोग पढ़ने वाले हैं इसी लेसन में। तो ये लेसन है सूक्ष्म जीवों के बारे में। ये वो जीव हैं जो सूक्ष्म हैं, हमें आंखों से नहीं दिखाई देते हैं, बल्कि सूक्ष्मदर्शी यंत्र से इनको देखना पड़ता है। और ये सूक्ष्म जीव इतने छोटे भले ही हैं, लेकिन ये हम पर प्रभाव डालते हैं। कई प्रकार से ये प्रभाव डालते हैं। इस लेसन में हम लोग ये पढ़ेंगे कि कैसे कैसे सूक्ष्म जीव हमारे ऊपर प्रभाव डालते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव अच्छे भी होते हैं, वो अच्छा प्रभाव डालने वाले सूक्ष्म जीव भी होते हैं, तो वो सूक्ष्म जीव तो हमारे मित्र होते हैं। और जो नुकसान करने वाले सूक्ष्म जीव है, जो बीमारियां पैदा करते हैं, जिनको हम रोगाणु कहते हैं, जर्म्स कहते हैं, वो हमारे शत्रु भी हैं। तो सूक्ष्म जीव शत्रु भी हैं, मित्र भी हैं। बहुत सारे सूक्ष्म जीव शत्रु हैं, बहुत सारे सूक्ष्म जीव मित्र भी हैं। आइए शुरू करते हैं इस लेसन को और पढ़ते हैं सूक्ष्म जीवों के बारे में। आपने अपने आसपास के स्थानों पर पौधों एवं जंतुओं सहित अनेक सजीव देखे हैं, परंतु कुछ जीव ऐसे भी हैं जिन्हें हम बिना यंत्र की सहायता से केवल आंखों से नहीं देख सकते, उन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, सूक्ष्म जीवों को हम आंखों की सहायता से नहीं देख सकते, केवल आंखों की सहायता से। आंखें तो उसमें होगी ही देखने में, लेकिन ओनली आईज के थ्रू नहीं देख सकते, हमें उसके लिए इंस्ट्रूमेंट यूज करने पड़ते हैं, उपकरण यूज करने पड़ते हैं। उदाहरण के लिए आपने देखा होगा कि वर्षा ऋतु में नम या ब्रेड रोटी सड़ने लगती है। कहीं रोटी बरसात में पड़ी रह जाती है बाहर तो उस पर फफूंद आ जाती है, आपने देखा होगा, और वो सड़ने लग जाती है बाहर पड़ी हुई ब्रेड या रोटी, तथा इसकी सतह सफ़ेद काले धब्बों से ढक जाती है। तो फफूंद आती है तो फिर फफूंद आती है तो उसमें सफ़ेदी, सफ़ेद फफूंद भी होती है, काली फफूंद भी होती है। तो सफ़ेद काले धब्बों से बरसात के दिनों में अगर बाहर रोटी या ब्रेड पड़ी रह जाती है तो वो सड़ने लगती है और फफूंद उसके ऊपर आ जाती है, सफ़ेद काले धब्बे आ जाते हैं उसके ऊपर। इन धब्बों को आवर्धक लेंस की सहायता से देखिए। आवर्धक लेंस, आवर्धन आवर्धन यानी बड़ा करना, किसी चीज़ को बड़ा करना, आवर्धित करना यानी बड़ा करना। आवर्धक लेंस वो होता है, वो लेंस होता है ये जो चीज़ों को बड़ी करके दिखाता है। इंग्लिश में इसको मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं। तो आपने देखा होगा ऐसा एक गोल गोल सा लेंस आता है जिसके पकड़ने के लिए एक हैंडल भी होता है। चीज़ों को जब हम उसके थ्रू देखते हैं तो काफ़ी बड़ी दिखती है चीज़ें। अपनी, उनकी अलग अलग क्षमता होती है लेंसों की भी कि कौन सा लेंस कितना बड़ा दिखाएगा किसी चीज़ को। तो टेन एक्स भी आता है, ट्वेंटी एक्स भी आता है। एक्स का मतलब टेन एक्स का मतलब हो गया दस गुना बड़ी करके दिखाएगा चीज़ को, ट्वेंटी एक्स का मतलब बीस गुना बड़ी करके दिखाएगा। तो अपनी अपनी अलग अलग क्षमताओं के साथ मैग्नीफाई, मैग्नीफाइंग ग्लास आते हैं, आवर्धक लेंस आते हैं, उनसे उसकी बात यहाँ पर हो रही है। तो उससे जब अपन उस फफूंदी को देखते हैं, आपको काले रंग की गोल सूक्ष्म संरचनाएँ दिखाई देगी। जब आप सूक्ष्मदर्शी उसको आवर्धक लेंस से देखेंगे फफूंद को, तो उसमें काली काली गोल गोल संरचनाएँ दिखाई देगी। क्या आप जानते हैं कि ये संरचनाएँ क्या है, ये कहाँ से आई, कहाँ से आई है? तो अब आते हैं सूक्ष्म जीवों पर क्रियाकलाप 2.1। एक एक्टिविटी है, ये करनी है। बगीचे अथवा मैदान से एक बीकर में थोड़ी सी गीली मिट्टी लीजिए तथा इसमें जल डालिए। मिट्टी के कण बैठ जाने के पश्चात जल की एक बूंद स्लाइड पर लेकर सूक्ष्मदर्शी की सहायता से इसका प्रेक्षण कीजिए। आप क्या देखते हैं? देखो, मिट्टी के अंदर सूक्ष्म जीव होते हैं। तो इसमें क्या किया कि मिट्टी ले ली, बाहर से गीली मिट्टी ले ली और बीकर में डाल लिया, उसमें पानी डाल दिया। और पानी जब उसमें डाल दिया तो मिट्टी मिट्टी तो नीचे बैठ जाएगी और उसके अंदर कोई सूक्ष्म जीव अगर मिट्टी में थे तो वो पानी में घुल करके ऊपर आ जाएँगे। अब उस सूक्ष्म जीव घुली हुई पानी में से एक बूंद अपन ने ले ली ड्रॉपर की सहायता से और उसको स्लाइड पर अपन ने एक बूंद को रख दिया, उस बूंद को, और उसको फैला दिया और उसको माइक्रोस्कोप की सहायता से देखा, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा। आपको मैंने पिछली कक्षाओं में स्लाइड दिखाई है सूक्ष्मदर्शी यंत्र से, माइक्रोस्कोप कहते हैं उसको। तो उसको माइक्रो चीजें देखने के लिए यूज किया जाता है माइक्रोस्कोप को। तो पिछली क्लासों में जिस तरह से स्लाइड बना करके आपको दिखाई गई है, वैसे ही उस पानी की बूंद को जब आप देखेंगे उस सूक्ष्मदर्शी यंत्र में तो आपको क्या दिखाई देगा। एक और क्रियाकलाप है, क्या दिखाई देगा वो आएगा अभी आगे, क्या दिखाई देगा अभी अपन क्रियाकलापों के बारे में पढ़ रहे हैं। एक तो हो गया 2.1, अब है 2.2।
एक तालाब पोखर की जल की कुछ बूंदें लीजिए, कांच की स्लाइड पर फैलाकर सूक्ष्मदर्शी की सहायता से इसका प्रेक्षण कीजिए। तो दोनों ही मामलों में हमने जल का, जल की बूंद को लेकर के उसको देखा है सूक्ष्मदर्शी यंत्र में। अब देखिए क्या होता है। क्या आपको सूक्ष्म जीव गति करते हुए दिखाई दे रहे हैं? तो बिल्कुल उसमें छोटे छोटे कुछ जीव आपको गति करते हुए उस पानी की बूंद में दिखेंगे जब आप उसको सूक्ष्मदर्शी यंत्र से देखेंगे। इन प्रेक्षणों से पता चलता है कि मिट्टी एवं पानी में पानी में अनेक छोटे छोटे सूक्ष्म छोटे छोटे को सूक्ष्म कहते हैं, कि अनेक छोटे छोटे या सूक्ष्म जीव उपस्थित रहते हैं। सूक्ष्म जीव इतने छोटे होते हैं कि उन्हें बिना यंत्र की सहायता से नहीं देखा जा सकता। इनमें से कुछ जैसे कि ब्रेड पर उगने वाले कवक को आवर्धक लेंस की सहायता से देखा जा सकता है। देखिए, कुछ सूक्ष्म जीव बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। हालाँकि दिखते तो दोनों ही नहीं आँखों से, लेकिन कुछ इतने छोटे होते हैं कि उनको माइक्रोस्कोप में देखना पड़ता है, और कुछ तो इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि ये अपने स्कूल में जो माइक्रोस्कोप है उसमें भी नहीं दिखते हैं, उनको इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप में देखना पड़ता है, हजारों या सैकड़ों गुना बड़ा करके देखना पड़ता है, तब कोई जाकर के वो दिखते हैं। तो अलग-अलग साइज होती है इनकी भी, बहुत ही ज्यादा बारीक भी होते हैं, बहुत ज्यादा थोड़े बड़े भी होते हैं, दिखते कोई से भी नहीं आँखों से, लेकिन कौन से उपकरण से वो दिखेंगे उस हिसाब से, उनकी साइज के हिसाब से ये निर्भर करता है। तो आवर्धक लेंस से तो थोड़ी बड़ी होती है चीजें, लेकिन सूक्ष्मदर्शी यंत्र से यानी माइक्रोस्कोप से ज्यादा बड़ी हो जाती है। तो फफूंद के अंदर जो सूक्ष्म जीव है वो तो आवर्धक लेंस से ही दिख जाते हैं अपने को, लेकिन पानी की बूंद के अंदर जो जीव हैं वो आपको आवर्धक लेंस से नहीं दिखेंगे। उसके लिए आपको माइक्रोस्कोप यूज करना पड़ेगा, सूक्ष्मदर्शी यंत्र उपयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने पढ़ा कि ब्रेड पर उगने वाले कवक, कवक जिसको हम फफूंद कहते हैं, फफूंद उग जाती है, अचार में आ जाती है, रोटी पे आ जाती है फफूंद, उसको कवक कहा जाता है। तो ब्रेड पर उगने वाले कवक या फफूंद को आवर्धक लेंस की सहायता से देखा जा सकता है, जबकि अन्य बिना सूक्ष्मदर्शी की सहायता से दिखाई नहीं देते। केवल ये फफूंद जो होती है यही आप आवर्धक लेंस की सहायता से देख सकते हैं। आवर्धक लेंस यानी कि वो एक लेंस आता है हाथ में पकड़ने का, चीजें बड़ी दिखती है उससे, उससे केवल आप कवक को देख सकते हैं, बाकी के जो सूक्ष्म जीव है वो इन आवर्धक लेंस से नहीं दिखेंगे। बाकी के लिए आपको सूक्ष्मदर्शी यंत्र प्रयोग करना पड़ेगा, जिस पे हम स्लाइड लगाकर देखते हैं। यही कारण है कि इन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं, क्योंकि ये इतने सूक्ष्म होते हैं कि हम इनको केवल आँखों से नहीं देख सकते। सूक्ष्म जीवों को चार मुख्य वर्गों में बांटा गया है। ये वर्ग हैं जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल। ये चार कैटेगरी बनाई हुई है। सूक्ष्म जीव तो हजारों होते हैं, लाखों प्रकार के सूक्ष्म जीव होते हैं। यहाँ तक कि एक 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 जीव में ही कई कई ऐसे जीव होते हैं जिनमें लाखों सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। तो और सूक्ष्म जीव के भी हजारों प्रकार हैं, लाखों प्रकार हैं। वायरस भी लाखों प्रकार के होते हैं। चमगादड़ में लाखों प्रकार के वायरस पाए जाते हैं। उसी में से ये कोरोना वायरस भी है। तो ये कोरोना वायरस भी एक वायरस का प्रकार है। वायरस देखो यहाँ पर नहीं आया है अभी, ये ध्यान रखना, वायरस नहीं है इन चारों में से। ये चारों तो केवल सूक्ष्म जीवों की कैटेगरी, जीव हैं ये। यानी जैसे जीव जीव क्या क्या करते हैं वो सब ये भी करते हैं। एक सजीव की क्या विशेषता होती है? वो श्वसन करता है, वो जनन करता है, वो खाना खाता है यानी भोजन ग्रहण करता है, वो अपशिष्ट पदार्थों को निकालता है, वो गति करता है। ये सारे सजीव के गुण होते हैं, यानी जिसमें ये गुण होते हैं वो सजीव कहलाता है। तो ये इनमें भी हैं। ये जो इतने भले ही ये छोटे हैं, आंखों से दिखते नहीं हैं, लेकिन ये काम है ना ये भी करते हैं, इसलिए इनको सजीवों में रखा गया है। सूक्ष्म जीव, जीव हैं ये, सूक्ष्म भले ही हैं लेकिन जीव जरूर हैं ये। लेकिन वायरस जो है वो हमेशा सजीव की भांति व्यवहार नहीं करता, इसलिए उनको इस कैटेगरी में नहीं रखा गया है। देखो अलग से बताया जाएगा उसको, विषाणु, वायरस भी सूक्ष्म होते हैं। तो यहां पर बात करते हैं अपन सूक्ष्म जीवों की। तो सूक्ष्म जीवों को चार वर्गों में बांटा गया है, याद रखना है आपको, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल। सूक्ष्म जीवों की ये चार कैटेगरीज हैं। ये कैटेगरी है, इसके अंदर एक एक कैटेगरी में हजारों प्रकार के सूक्ष्म जीव होते हैं, लेकिन यहां पर चार कैटेगरी बनाई हुई है। कैटेगरी यानी वर्ग हैं ये चार, जिन इन वर्गों का नाम है ये जीवाणु। अब जीवाणु हजारों प्रकार के जीवाणु होते हैं, लेकिन जीवाणु की एक कैटेगरी बना दी गई है। जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल, ये चार कैटेगरी है सूक्ष्म जीवों की। जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ और कवक के कुछ सामान्य सूक्ष्म जीव 2.1 से 2.4 में दिखाए गए हैं। चित्र 2.1 से 2.4, आइए देखते हैं एक बार। 2.1 से 2.4, 2.1 में देखिए यहां पर दो जीवाणु, चार कैटेगरी है ना, जीवाणु, फिर कवक और प्रोटोजोआ और शैवाल, ये चार हैं। तो सबसे पहले देखो दो प्रकार के जीवाणु यहां पर दिखाए गए हैं, इनको बैक्टीरिया कहते हैं इंग्लिश में। तो ये ये है स्पाइरल जीवाणु, यानी स्पाइरल यानी गोल गोल घूमे हुए जीवाणु। तो ये स्पाइरल स्पाइरल जीवाणु है, ये छड़नुमा जीवाणु है, छड़ की जैसे होते हैं ये। तो ये दो प्रकार के जीवाणु दिखाए गए हैं यहाँ पर। ये जितने बड़े दिख रहे हैं उतने बड़े नहीं होते ये, तो इनको इनलार्ज करके दिखाया गया है हमें। और दूसरा टाइप जो होता है वो है शैवाल। तो ये दो प्रकार के शैवाल दिखाए गए हैं। एक तो क्लेमाइडोमोनास दिखाया हुआ है, देखो दो इसके इस तरह की ये मूछें भी निकली रहती है आगे ये तंतुनुमा। तो ये क्लेमाइडोमोनास है, ये शैवाल है। ये स्पाइरोगाइरा नाम का शैवाल है, दिख रहा है आपको, ये शैवालों के दो प्रकार हैं। और ऐसे ही तीसरी कैटेगरी है प्रोटोजोआ। ये दो प्रकार के प्रोटोजोआ है, उसमें एक तो अमीबा है, एक पैरामीशियम है। ये उदाहरण है एक तरह के। अगर अपन ये कहें कि उदाहरण दीजिए, जीवाणु के उदाहरण दीजिए, तो स्पाइरल जीवाणु और छड़नुमा जीवाणु। अगर आपको कोई कहे शैवाल के उदाहरण बताइए तो क्लेमाइडोमोनास और स्पाइरोगाइरा। अगर कोई कहे प्रोटोजोआ के उदाहरण तो अमीबा और पैरामीशियम। और एक और उदाहरण है जिसको कवक जिसको हम कहते हैं, जिसको फफूंद भी कह सकते हैं अपन, तो इसका उदाहरण है राइजोपस, जिसको ब्लेड ब्रेड मोल्ड कहते हैं, यानी ब्रेड पे जो उगता है वो राइजोपस है, ये जो ब्रेड पर फफूंद आती है। ऐसे ही पेनिसिलियम, पेनिसिलियम से पेनिसिलिन नाम की एक दवाई बनती है, पेनिसिलियम ये भी एक कवक है। और ये एस्प, ये जो है, ये क्या लिखा है देखते हैं इसको, एस्परजिलस, एस्परजिलस भी एक दवाई बनाने में काम आता है, एस्परजिलस, ये एस्परजिलस है। ये तीनों ही जो है ना, ये कवक श्रेणी के हैं, ये कवक हैं तीनों ही। तो ये हमने चित्र देखे हैं इन चारों के कि ये कौन-कौन से चार जो कैटेगरी बनाई है सूक्ष्म जीवों की। फिर से अपन वहीं पर चलते हैं जहां पर हम पढ़ रहे थे। तो ये चार कैटेगरी, चार वर्ग हैं, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल। याद रखना है, जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ और कवक के कुछ सामान्य सूक्ष्म जीव चित्र 2.1 से 2.4 में दर्शाए गए हैं, वो हमने देख लिए हैं। अब ये, ये तो हो गए सूक्ष्म जीव। अब एक और एक चीज है जो सूक्ष्म तो है लेकिन जीव नहीं है वो, यानी जीव की भांति कभी तो जीव बन जाता है, कभी निर्जीव बन जाता है। ये सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है। तो ये विषाणु कहते हैं, जिसको वायरस कहते हैं। कोरोना जो है वो वायरस है, इसको विषाणु नाम, हिंदी में इसका नाम विषाणु है। विषाणु भी सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म होते हैं, जीव तो नहीं कह सकते इनको, पर सूक्ष्म होते हैं, परंतु वे अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न हैं। ये अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न हैं। ये केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं, यानी दूसरे के बॉडी में चले जाते हैं ना ये किसी के भी, परपोषी यानी दूसरों से पोषण प्राप्त करते हैं ये।
अकेले पड़े रहते हैं बाहर तो कुछ भी नहीं करते ये, लेकिन किसी के अंदर घुस जाते हैं, किसी की बॉडी के अंदर जब एंटर कर जाते हैं तो ये उससे पोषण प्राप्त करने लगते हैं। परपोषी हैं ये, दूसरों से पोषण प्राप्त करते हैं। और जब ये किसी की बॉडी में आ जाते हैं, किसी की भी बॉडी, जानवर की भी हो सकती है, इंसान की भी हो सकती है, तो किसी के अंदर जब ये आ जाते हैं तो फिर ये वहां से पोषण भी प्राप्त करने लग जाते हैं और गुणन भी करने लग जाते हैं। यानी एक के दो हो जाते हैं, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह, सोलह के बत्तीस, ऐसे ये गुणन होने लगता है, इनकी मल्टीप्लाई करने लगते हैं ये, और बहुत ही तीव्र गति से अपने समान कॉपी बनाने लगते हैं। इसको कहते हैं गुणन करना। तो ये, ये, अ, परपोषी में ही गुणन करते हैं, यानी किसी के बॉडी के अंदर आने के बाद ये मल्टीप्लाई होने लगते हैं, बढ़ने लगते हैं। अर्थात जीवाणु पौधे अथवा जंतु कोशिका में गुणन करते हैं, यानी किसी भी कोशिका में जब ये घुस जाते हैं, यानी बॉडी के अंदर आने का मतलब है किसी कोशिका के अंदर जब ये घुस जाते हैं, भले ही वो, अ, अर्थात जीवाणु पौधे अथवा जंतु कोशिका में गुणन करते हैं। देखो कोशिकाएं दो प्रकार की होती है, एक तो पौधों की कोशिकाएं यानी वनस्पति कोशिका होती है, एक तो एक जंतु कोशिका होती है। एक तो प्लांट्स के अंदर की जो सेल होती है, इंग्लिश में सेल कहते हैं, हिंदी में कोशिका कहते हैं, तो प्लांट की सेल थोड़ी अलग टाइप की होती है और जो, अ, ये लिविंग सेल होती है, लिविंग बीइंग जो सजीव कोशिका जो होती है, लिविंग बीइंग की जो सेल होती है वो जंतु कोशिका थोड़ी अलग टाइप की होती है। इन दोनों ही कोशिकाओं में ये जब घुस जाते हैं वायरस या विषाणु, तो ये फिर पोषण भी प्राप्त करने शुरू हो जाते हैं वहां से और मल्टीप्लाई करना शुरू हो जाते हैं, गुणन करना शुरू हो जाते हैं। विषाणु चित्र 2.5 में दर्शाए गए हैं, देखते हैं आइए विषाणु का चित्र। ये है विषाणु, देखिए विषाणु ये ऐसा होता है विषाणु। कोरोना में भी देखा होगा आपने, कोरोना का चित्र ऐसे बाहर निकले हुए होते हैं चारों तरफ। तो ये होता है विषाणु, ये विषाणु का चित्र है। तो ये विषाणु का चित्र देख लिया अपन ने। तो ये, आ, हम लोग पढ़ रहे थे कि विषाणु का जो चित्र है, विषाणु चित्र 2.5 में दर्शाए गए हैं। कुछ सामान्य रोग जैसे कि जुकाम, इन्फ्लुएंजा जिसको फ्लू कहते हैं, एवं अधिकतर खांसी विषाणु द्वारा होते हैं। अभी जो कोरोना ये चल रहा है ना, ये इन्फ्लुएंजा वाली कैटेगरी का वायरस है। ये इनकी भी अलग-अलग वायरसों की भी अलग-अलग कैटेगरी बनी हुई है। उसमें से जो इन्फ्लुएंजा कैटेगरी है, सर्दी जुकाम वाले, फ्लू जिसको कहते हैं, उस कैटेगरी का ये कोरोना वायरस है। और ये देखिए किस किस टाइप के, अ, बीमारी पैदा करते हैं ये विषाणु या वायरस, हिंदी में विषाणु कह सकते हैं, इंग्लिश में वायरस कहते हैं इसको। तो ये कैसे रोग पैदा करते हैं? जुकाम, आपको पता है कि जिसको कोरोना हो जाता है उसको भी सर्दी जुकाम के सिम्टम्स आते हैं, लक्षण पैदा होते हैं उसमें।
उसको खांसी, सूखी खांसी आती है, नाक बहती है, बुखार चढ़ने लग जाता है तेज। ये सिम्टम्स कोरोना के हैं। तो ये भी एक प्रकार का, जैसे सर्दी जुकाम का वायरस होता है ना, वैसे ही ये वायरस है। जो ये कोरोना वायरस है, ये भी वैसा ही वायरस है जैसे सर्दी फ्लू का वायरस होता है, इन्फ्लुएंजा का वायरस होता है, वैसा ही ये है उसी कैटेगरी का। पर ये थोड़ा सा डिफरेंट है, हल्का सा, तो इसकी दवाई नहीं है अभी तक। तो अभी दवाई बनने वाली है इसकी, चल रही है प्रोसेसिंग पूरी दुनिया में। टीका बनने वाला है इसका, वैक्सीन। वैक्सीन का मतलब होता है टीका। देखो दवाई और टीके में अंतर है। जब दवा टीका लग जाता है किसी के, इंग्लिश में टीके को वैक्सीन कहते हैं। तो जब वैक्सीन किसी को लग जाती है, भले ही वो इंजेक्शन के थ्रू लगे या दवाई के ओरल के थ्रू जाए, तो फिर वो बीमारी उसके कभी नहीं होती है, उसको वैक्सीन कहते हैं। और मेडिसिन जो होती है, दवाई जो होती है, वो कोई रोग होने के बाद में दी जाती है। तो टीका और दवाई में ये डिफरेंस है। तो ये अभी वैक्सीन बनाने के लिए काम कर रही है पूरी दुनिया की, दुनिया में जो साइंटिस्ट है वो लगे हुए हैं। तो ये बात मैं थोड़ी सी लंबी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कोरोना का बड़ा कहर चल रखा है। तो कोरोना क्या है वो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। ये एक विषाणु है जिसको वायरस कहते हैं इंग्लिश में। तो विषाणु चित्र 2.5 में दिखाए गए हैं कुछ सामान्य रोग जैसे कि जुकाम, इन्फ्लुएंजा या फ्लू एवं एवं अधिकतर खांसी जो होती है वो विषाणु द्वारा होती है, यानी वायरस के द्वारा होती है। कुछ विशेष रोग जैसे कि पोलियो एवं खसरा भी विषाणु या वायरस के द्वारा होते हैं। पोलियो भी वायरस से होता था। पल्स पोलियो की खुराक पिला पिला के पोलियो को खत्म कर दिया गया लगभग। पोलियो अब रोग बहुत कम होता है क्योंकि बार बार राष्ट्रीय अभियान चला चला करके, घर घर जा करके, स्कूल स्कूल जा करके हर बच्चे को पोलियो की वैक्सीन दे दे के पोलियो को जड़ से समाप्त कर दिया गया है। लगभग बहुत रेयरली कहीं दिखता है आजकल, अदरवाइज पोलियो समाप्त हो चुका है। और इसी तरह से एक एक जो बीमारी होती है, जो महामारी की तरह, पहले बहुत लोगों को पोलियो होता था, बहुत सारे लोग प्रभावित हो जाते थे, लेकिन अब पोलियो नहीं होता है क्योंकि पोलियो की खुराक हर व्यक्ति को दे दी जाती है। तो ये विषाणु ऐसे ऐसे रोग पैदा करते हैं। अधिक अतिसार, अतिसार एवं मलेरिया। अब देखो विषाणु से पैदा होने वाले रोग ये हो गए। विषाणु की बात अभी अपन ने की थी, वायरस की अपन ने बात की, अब थोड़ी सी चेंज हो गई है बात, ये जीवाणु की बात आ गई है। विषाणु अलग है, जीवाणु अलग है। जीवाणु यानी बैक्टीरिया, इंग्लिश में बैक्टीरिया कहते हैं जीवाणु को। और विषाणु जो थे वो वायरस हो गए। तो वायरस अलग चीज है, बैक्टीरिया अलग है, दोनों ही सूक्ष्म जीव, लेकिन अलग अलग कैटेगरी है इनकी।
अतिसार एवं मलेरिया प्रोटोजोआ द्वारा होते हैं। देखो अपन ने अलग अलग कैटेगरी पढ़ी, प्रोटोजोआ अलग कैटेगरी थी, तो प्रोटोजोआ से तो क्या होते हैं? अतिसार और मलेरिया। ये अलग अलग याद रखने हैं अपने को कि कौन से टाइप के सूक्ष्म जीवों से कौन से रोग होते हैं। तो अभी हमने वायरस से होने वाले रोगों को पढ़ा, अब प्रोटोजोआ जो कैटेगरी है सूक्ष्म जीवों की, उससे मलेरिया और अतिसार होता है। और जीवाणु, जीवाणु अलग कैटेगरी है, बैक्टीरिया। तो जीवाणु जो है उससे क्या होता है? टाइफाइड और क्षय रोग, जिसको टीबी का, टीबी की बीमारी कहते हैं, ये जीवाणु द्वारा होने वाले रोग हैं। तो अलग-अलग जो कैटेगरी के जो सूक्ष्म जीव है वो अलग-अलग प्रकार के रोग पैदा करते हैं। इनमें से कुछ सूक्ष्म जीवों के विषय में आप कक्षा छह और सात में पढ़ चुके हैं। तो कौन से बीमार, कौन से, कौन सी बीमारी कौन से सूक्ष्म जीव से होती है, इसका एक लेसन आया था, वो पढ़ा हमने पीछे की कक्षा में। ये जो चित्र हैं वो हम देख चुके हैं, सारे विषाणु का चित्र भी हम देख चुके हैं। अब जो टॉपिक आया है वो है सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं, यानी इनका निवास कहाँ है, कहाँ रहते हैं ये, कहाँ पाए जाते हैं, कहाँ से आते हैं ये। सूक्ष्म जीव एक कोशिक हो सकते हैं। एक कोशिक का मतलब होता है ऐसा जीव जिसकी बॉडी में एक ही कोशिका है। अपने तो हजारों लाखों कोशिक, लाखों कोशिकाएं हैं अपनी बॉडी में, छोटी सी जगह में ही हजारों कोशिकाएं हो सकती है। कोशिका भी, भी अलग-अलग साइज की होती है, लेकिन एक कोशिका को आप देख नहीं सकते अपन आंखों से, उसको भी माइक्रोस्कोप में देखना पड़ता है। तो एक कोशिकीय जीव का मतलब हो गया उसकी बॉडी ही एक कोशिका से ही बनी है, पूरी बॉडी, बॉडी में एक ही कोशिका है, उसको एक कोशिकीय जीव कहते हैं। तो सूक्ष्म जीव जो हैं वो एक कोशिक हो सकते हैं, जैसे कि जीवाणु, जीवाणु यानी बैक्टीरिया। जो बैक्टीरिया होते हैं वो एक कोशिकीय होते हैं, तो एक कोशिकीय भी हो सकते हैं सूक्ष्म जीव। कुछ शैवाल व प्रोटोजोआ अथवा बहुकोशिक, जैसे कि कई शैवाल व कवक, यानी एक कोशिकीय भी हो सकते हैं सूक्ष्म जीव, और बहुकोशिकीय यानी एक से ज्यादा कोशिकाओं वाले भी हो सकते हैं। तो दोनों के उदाहरण बताए गए हैं। तो एक कोशिकीय का उदाहरण तो एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव का उदाहरण हो गया जीवाणु यानी बैक्टीरिया, और बहुकोशिकीय, देखिए जीवाणु भी एक कोशिकीय का उदाहरण है, यानी जीवाणु तो एक कोशिकीय ही होते हैं, लेकिन कुछ जो शैवाल और प्रोटोजोआ है, सारे नहीं, कुछ शैवाल और प्रोटोजोआ एक कोशिकीय हो सकते हैं। और बहुकोशिकीय के उदाहरण है शैवाल व कवक, यानी शैवाल दोनों में है, एक कोशिकीय में भी है और बहुकोशिकीय में भी है। तो कुछ शैवाल तो एक कोशिकीय होते हैं, कुछ शैवाल बहुकोशिकीय होते हैं, और जो कवक जो होते हैं, फंजाई जिसको कहते हैं अपन, फफूंद कहते हैं, वो भी बहुकोशिकीय होते हैं।
अब ये पाए कहाँ जाते हैं? यह बर्फीली शीत से, यानी जहाँ बर्फ़ जमा हुआ हो, ऐसी ठंड जहाँ पर हो, वहाँ पर भी सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। जहाँ इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता, जहाँ कोई जानवर ज़िंदा नहीं रह सकता, वहाँ पर बैक्टीरिया ज़िंदा रह सकते हैं। बैक्टीरिया दूसरे ग्रहों पर भी मिले हैं, जहाँ पर अनुकूल वातावरण ही नहीं है, जहाँ ऑक्सीजन ही नहीं है, जहाँ हवा ही नहीं है, जहाँ पर तेज गर्मी है, जहाँ पर बर्फ़ जमी हुई है, वहाँ पर भी बैक्टीरिया मिले हैं। तो बैक्टीरिया हर जगह मिल सकते हैं। तो यह बर्फीली शीत से उष्ण यानी गर्म स्रोतों तक हर प्रकार की परिस्थिति में जीवित रहे हैं। यानी अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया अलग अलग जगहों पर पाए जाते हैं और इनके लिए कोई क्राइटेरिया नहीं है कि वो कितने डिग्री पे ज़िंदा रहेंगे या मर जाएँगे। अनेक प्रकार की विचित्र स्थितियों में भी बैक्टीरिया बैक्टीरिया की उपस्थिति मिलती है। यह यानी मरुस्थल में भी पाए जाते हैं, दलदल में भी पाए जाते हैं। यह मनुष्य सहित सभी जंतुओं के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं। अपनी बॉडी में भी कई प्रकार के बैक्टीरिया रहते हैं, लेकिन वो अपने को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। यानी बैक्टीरिया, जैसे अपन ने लेसन का नाम पढ़ा ना, शत्रु और मित्र, तो कई बैक्टीरिया अच्छे भी होते हैं, कई बैक्टीरिया बुरे भी होते हैं। सारे बुरे नहीं होते, सारे अच्छे नहीं होते। अपनी बॉडी में भी कई प्रकार के बैक्टीरिया रहते हैं, लेकिन वो अपनी बॉडी में कोई गलत प्रभाव पैदा नहीं करते। कुछ सूक्ष्म जीव दूसरे सजीवों पर आश्रित होते हैं, जैसे कि वायरस के बारे में हमने पढ़ा कि वो किसी के शरीर में घुसता है तो फिर उससे पोषण प्राप्त करता है। ऐसे ही और भी होते हैं सूक्ष्म जीव जो दूसरों पर आधारित होते हैं, जबकि कुछ अन्य स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं। कुछ दूसरों पर आश्रित वाले भी सूक्ष्म जीव होते हैं और कुछ स्वतंत्र स्थिति में भी रहते हैं। अमीबा जैसा सूक्ष्म जीव अकेले रह सकता है। अमीबा हालाँकि एक कोशिकीय है, एक ही कोशिका होती है उसकी शरीर में। ये अमीबा, ये देखो, ये इसका कोई आकृति नहीं होती, आकृति चेंज होती रहती है इसकी, जैसे पानी की बूंद होती है ना, वैसे होता है इसका शरीर। कभी किधर से बड़ा हो जाता है, कभी इसकी कोई फिक्स आकृति नहीं होती अमीबा की। तो ये प्रोटोजोआ वर्ग में आता है अमीबा। तो ये एक कोशिकीय होते हैं। अमीबा जैसा सूक्ष्म जीव अकेले रह सकता है, जबकि कवक एवं जीवाणु समूह में रहते हैं। अमीबा अकेला भी रह सकता है, लेकिन कवक यानी जो कि फफूंद जिसको कहते हैं अपन, और जो जीवाणु यानी बैक्टीरिया जो होते हैं वो झुंड में रहते हैं, समूह में रहते हैं। तो कहाँ ये रहते हैं ये हमने पढ़ा।
Dear students, our time is over now. अपना आज के वीडियो का टाइम समाप्त हो गया है। We have to finish the video. आज का वीडियो हमें फिनिश करना होगा। अगली बार अगले वीडियो में हम लोग सूक्ष्म जीव और हम पढ़ेंगे कि हमारा सूक्ष्म जीवों से क्या नाता है, क्या रिलेशन है, वो हम पर क्या प्रभाव डालते हैं और हमारे बॉडी में अगर कोई आते हैं तो वो किस तरह से रहते हैं, कैसे बढ़ते हैं, उनकी संख्या कैसे बढ़ती है और अच्छे कौन से सूक्ष्म जीव हैं, बुरे कौन से हैं, ये सारी बातें सूक्ष्म जीव और हम में हम लोग पढ़ेंगे। हम लोग मिलेंगे अब अगले वीडियो में। चीज़ों को समझते रहें, कुछ जो ज़रूरी चीज़ें हैं, जो डेफिनेशंस हैं, उनको याद करते रहें और जितना वर्क आपको नोटबुक में करवाया गया है उसको याद करते रहें। अगले सैटरडे को, आने वाले सैटरडे को आपको टेस्ट देना है, इसलिए उसकी तैयारी करते रहें। Okay dear students, have a nice day, see you and bye.